नमस्कार, स्वागत है आप सभी का। आप देख रहे हैं दीपावली पर हमारी खास पेशकश, आपके साथ हूं मैं नेहा बाथम। दीपावली यानी कि रोशनी का त्योहार, यानी कि वो त्योहार जो आपके और हमारे जीवन में खुशियां लेकर आता है और वो रोशनी लेकर आता है जो आने वाले वक्त में हमारे और आपके जीवन में सदाबहार खुशियों का प्रज्वलन करता है और दीपों के माध्यम से ही इसे सजग किया जाता है। हमारे साथ स्टूडियो में खास मेहमान मौजूद हैं राजकुमार शास्त्री जी। शास्त्री जी, बहुत बहुत स्वागत है आपका। तो हर साल विधि विधान से हम यहाँ Aaj Tak में पूजा पाठ करते हैं, आज भी उसी विधि विधान से हम यहाँ पूजा अर्चना करेंगे।
बहुत
लेकिन सबसे पहले हमारे दर्शकों के लिए ये बता दीजिए कि पूजा का शुभ मुहूर्त क्या है, क्योंकि अब तिथि तो तय हो गई है, इकतीस तारीख को पूजा की जाएगी, कौन सा वो समय होगा शुभ?
जी जी देखिए नेहा जी, हमारे धर्म शास्त्रों में मुहूर्त का बहुत बड़ा महत्व है। 24 घंटे में कुल 30 मुहूर्त होते हैं, एक मुहूर्त 48 मिनट का होता है और इसके अनुसार इस वर्ष 31 अक्टूबर कार्तिक मास की अमावस्या को सायंकाल के तीन मुहूर्त बनते हैं। पहला मुहूर्त जो बनता है वो सायंकाल छह बजकर सत्रह मिनट से सात बजकर बावन मिनट तक बनता है। दूसरा, इसको प्रदोष काल मुहूर्त कहते हैं। दूसरा मुहूर्त बनता है आठ बजे से लेकर के आठ बजकर अड़तालीस मिनट तक और तीसरा मुहूर्त बनता है ग्यारह बजकर तीन मिनट से बारह बजे तक, इसे निशीथ काल कहते हैं। और सबसे जो मुख्य मुहूर्त है जिसको स्थिर लग्न कहते हैं वह सिंह लग्न होता है, जो कि अर्धरात्रि में बारह बजकर पैंतीस मिनट से आरंभ होगा और रात्रि में दो बजकर उनचास मिनट तक रहेगा। यह सिंह लग्न है जिसमें भगवती लक्ष्मी का परिभ्रमण काल होता है।
ये सामग्री भी हमारे दर्शकों के लिए बता दीजिए कि क्या-क्या चीजें उपयोग में लाई जाएंगी इस पूजा अर्चना के दौरान।
जी देखिए, सबसे पहले मैं नेहा जी आपको बताता हूं कि भगवती लक्ष्मी को जो अत्यंत प्रिय है वो खील और बतासे हैं, जो कि दीपावली पूजन में महत्वपूर्ण स्थान रखते हैं। ये गेहूं है और यहाँ जिस प्रकार से कलश की स्थापना की है और कलश के नीचे गेहूं, जौ अथवा हरे मूंग अथवा चावल रखने का विधान है। इसके साथ ही मैं आपको बतलाता हूं, यह हल्दी है। यदि आप किसी प्रकार से कोट कच, हाँ, कच्ची हल्दी, गांठ वाली हल्दी, और मैं आपको बतलाऊं ये सिंदूर है।
कच्ची हल्दी की गांठ।
सिंदूर का प्रयोग भगवान गणपति की पूजा में किया जाता है। देवी लक्ष्मी को रोली का तिलक लगेगा, लेकिन गणेश पूजा में रोली का तिलक गणेश भगवान को नहीं लगाना, सिंदूर का प्रयोग करना है। यह आपके पास में कमल दाने हैं। ये मैं आपको बताता हूं, ये पंचामृत है। ये देवी लक्ष्मी की पूजा का महत्वपूर्ण, हाँ मैं आपको बताता हूं, इसमें दूध है जो कि चंद्रमा का कारक है, शुक्र का कारक है।
ये कैसे बनाया आपने, हमारे दर्शकों को बताइए।
इसमें शहद मिलाया हुआ है जो कि शनि का कारक है, चीनी है जो कि शुक्र का कारक है और दही है। इस प्रकार से पांच चीजों को मिला करके यह पंचामृत तैयार होता है। भगवती लक्ष्मी को तीन पुष्प बहुत प्रिय हैं। उसमें एक कमल का पुष्प है, अन्यथा आप कमल दाने का, कमल गट्टे का प्रयोग करें। यह गुलाब का पुष्प है। गुलाब पुष्प देवी को अर्पण करने से वह धन धान्य से समृद्ध बना देती है। और ये कनेर का पुष्प है जो कि पीले रंग का है। इसके साथ आप कोई सफेद पुष्प का प्रयोग भी, ये चार प्रकार के पुष्प लक्ष्मी पूजन में प्रयोग किए जाते हैं। कुछ सामग्री है, देखिए जैसे ये रोली का प्रयोग है।
यहाँ शास्त्री जी, हाँ, ये
रोली का प्रयोग देवी लक्ष्मी की पूजा में तिलक के रूप में किया जाता है। अब मैं आपको बतलाता हूं, ये पीली सरसों और इसमें काले रंग की राई मिली हुई है, साबुत धनिया है और यह समृद्धि का कारक है। भगवती को धनिया बहुत प्रिय है, सुगंधिम पुष्टिवर्धनम के अनुसार, और यह हमारी कुंडली में बुध ग्रह का प्रतिनिधित्व करता है।
जो लोग अपने कर्म स्थल यानी कि अपने उद्योग, अपने कारोबार जहां पर वो करते हैं, वहां पूजा करना चाहते हैं, तो वहां पर भी यही सामग्री रहेगी और वहां के लिए शुभ मुहूर्त क्या है?
जी, ये नेहा जी आपने बहुत सुंदर प्रश्न किया है और इस बार बड़ी दुविधा की स्थिति है इकतीस और एक को लेकर। तो मैं आपके आज तक के चैनल के दर्शकों को स्पष्ट करना चाहता हूं, यदि आप प्रतिष्ठान काल में, प्रतिष्ठान स्थान में, व्यापार स्थान में किसी प्रकार से पूजन भगवती लक्ष्मी का करते हैं तो ये ध्यान रखना है, वह एक तारीख को करेंगे और साढ़े दस से बारह के बीच में भूल करके भी नहीं करना दोपहर के, क्योंकि इस समय राहु काल रहेगा और राहु काल में कभी कोई शुभ कर्म नहीं किए जाते। इससे पहले और इतर सायंकाल में पांच बजकर तीन मिनट से और छह बजकर सोलह मिनट के बीच में आप एक तारीख को अपने प्रतिष्ठान व्यापार स्थान में ये पूजन देवी का करेंगे।
अब पूजा की शुरुआत करते हैं।
जी,
किस तरीके से पूजा अर्चना की जाए, क्योंकि फल आपने यहाँ पर लाया है, मावा है, लड्डू है और कलावा है बांधने के लिए, तो सबसे पहले क्या करना चाहिए शास्त्री जी?
देखिए नेहा जी, मैं सोचता हूं कि पूजा करके दिखाते हैं जिससे आज तक के जो दर्शक हैं उनको किसी प्रकार की कठिनाई ना हो।
ठीक है,
सबसे पहले आचमन किया जाता है और वो तीन बार आचमन किया जाता है, जो मैं आपके माध्यम से दर्शकों को दिखाना चाहता हूं। ओम आचमनीयम हरे विष्णु मा, हाथ धो लीजिए। हस्त प्राक्षाल्यः ओम यजुर्वेद पी लीजिए। ओम यजुर्वेद प्रेरणा तो ओम सामवेद प्रेरणा तो ओम अथर्ववेद प्रेरणा तो हस्त प्राग हाथ धो लीजिए। स्वस्ति वाचन करने के लिए अपने हाथ में चावल, पुष्प और जल लेकर के स्वस्ति वाचन करना है। जिस प्रकार में आपको ये चावल है, पुष्प है और ये जल है, ये तीन वस्तुओं को लेकर के स्वस्ति वाचन करना है। हरि ओम मा स्वस्ति नः इंद्रो वृद्धश्रवाः स्वस्ति नः पूषा विश्ववेदाः स्वस्ति नस्तार्क्ष्यो वारिष्ठनेमिः स्वस्ति नो बृहस्पतिर्दधातु। ॐ अग्निर्देवता वातो देवता सूर्यो देवता चंद्रमा देवता वसवो देवता रुद्रा देवता दित्या देवता मरुतो देवता। हरि ओम मा बृहस्पतिर्देव इंद्रो देवता वरुणो देवता। बाएं हाथ में ये चावल पुष्प लेकर के और भगवान गणपति के चरणों में बार बार अर्पण करना है। आप अर्पण करेंगे, मैं मंत्र का उच्चारण करूंगा। ओम श्रीमन महागणाधिपतये नमः। श्री लक्ष्मी नारायणाभ्याम नमः। उमा महेश्वराभ्याम नमः। ओम वाणी हिरण्यगर्भाभ्याम नमः। शची पुरंदराभ्याम नमः। माता पितृचरण कमलेभ्यो नमः। इष्ट देवताभ्यो नमः। कुलदेवताभ्यो नमः। ग्राम देवताभ्यो नमः। स्थान देवताभ्यो नमः। वास्तु देवताभ्यो नमः। सर्वेभ्यो देवेभ्यो नमः। सर्वेभ्यो ब्राह्मणेभ्यो नमः। श्री गुरु चरण कमलेभ्यो नमः। एतत् श्री कर्म प्रधान देवताभ्यो नमः। सिद्धि बुद्धि सहिताय श्रीमन महागणाधिपतये नमः। तो अब हम जो है आप थोड़ा थोड़ा देवी के चरणों में खील और बतासे अर्पण करते रहेंगे। एक हाथ में इसको ले लीजिए, मैं मंत्र का उच्चारण करूंगा। एक खी, एक बतासा और थोड़ी थोड़ी खील देवी लक्ष्मी के चरणों में अर्पण करेंगे। इसको कहते हैं अंग पूजा। ओम चपलायै नमः पादौ पूजयामि, चंचलायै नमः जानुनी पूजयामि, कमलायै नमः कटिं पूजयामि, कात्यायन्यै नमः नाभिं पूजयामि, जगन्मात्रै नमः जठरं पूजयामि, विश्ववल्लभायै नमः वक्षस्थलं पूजयामि, पद्माननायै नमः हस्तौ पूजयामि, ॐ कमलवासिन्यै नमः मुखं पूजयामि, ॐ श्रियै नमः शिरः पूजयामि, ॐ महालक्ष्मी नमः सर्वांगं पूजयामि।
अष्टलक्ष्मी का पूजन करेंगे। इसके बाद ये अष्टलक्ष्मी का पूजन धनिया से समृद्धि की पूजा जो है प्राप्ति होती है। ओम अणिम, थोड़ा थोड़ा चढ़ाएंगे। ओम अणिम नई नमः, ओम गरिम नई नमः, ओम महिम नई नमः, ओम लघिम नई नमः, ओम ईशितायै नमः, ओम वशितायै नमः, ओम महालक्ष्मी नमः, आदिलक्ष्मी नमः, योगलक्ष्मी नमः, भोगलक्ष्मी नमः, ऐश्वर्यलक्ष्मी नमः, धन लक्ष्मी नमः, वैभव लक्ष्मी नमः, संतान लक्ष्मी नमः। एक एक चढ़ाते चलिए। ओम चपलायै नमः, ओम चंचलायै नमः, ओम कमलायै नमः, ओम कात्यायन्यै नमः, ओम जगन्मात्रै नमः, ओम विश्ववल्लभायै नमः, ओम पद्माननायै नमः, ओम कमलवासिन्यै नमः, कमलपत्राक्षै नमः, ओम श्रियै नमः, ओम महालक्ष्मी नमः। ये हल्दी चढ़ाएंगे। ओम आद्यलक्ष्मी नमः, ओम योग लक्ष्मी नमः, ओम भोग लक्ष्मी नमः, संतान लक्ष्मी नमः, ओम गजलक्ष्मी नमः, वैभव लक्ष्मी नमः, राजलक्ष्मी नमः, धन लक्ष्मी नमः, महालक्ष्मी नमो नमः। अब ये सोलह दिए हैं, इनसे आप आरती घुमा दीजिए।
कौन सी आरती करेंगे?
आरती में मंत्र बोलूंगा।
ठीक।
ओम चंद्रमा मनसो जातश्चक्षोः सूर्यो वजायत श्रोत्रात् वायुश्च प्राणश्च। ओम जलेन शीतलीकरणं पुष्पै देवाभिवंदितं महारोग्यार्थे आरार्तिक्यं प्रतिग्रहणं मंत्र पुष्पांजलि।
दियों का भी शुद्धिकरण कर रहे हैं आप।
सबसे अंत में पूजा के अंत में पुष्पांजलि की जाती है। और ओम यज्ञेन यज्ञमयजन्त देवास्तानि धर्माणि प्रथमान्यासन्ना ते हनाकं महिमाना सचन्द यत्र पूर्वे साध्याः सन्ति देवाः। ॐ सेवन्तिकावकुलचम्पकपाटलाब्जै पुन्नागजादिकरवीररसालपुष्पै बिल्वाप्रवाल तुलसीदलमञ्जरीभिः त्वां पूजयामि जगदीश्वरि मे प्रसीद। कायेन वाचा मनसेन्द्रियैर्वा बुद्ध्यात्मना वानुशतः स्वभाव करोमि यदया सकलं परस्मै नारायणायेति समर्पयामि। ॐ एकदन्ताय विद्महे वक्रतुण्डाय धीमहि तन्नो दन्ती प्रचोदयात्। महालक्ष्मी च विद्महे विष्णुपत्नी च धीमहि तन्नो लक्ष्मी प्रचोदयात्।
नाना सुगंधि पुष्पाणि यथा कालोद्भवानि च पुष्पांजलिर्मया दत्त गृहाण श्री परमेश्वरी। बोलिए धन लक्ष्मी मातु की जय।
जय।
ओम महालक्ष्मी नमो नमः, विष्णुप्रियायै नमो नमः, धनप्रदायै नमो नमः, विश्वजनन्यै नमो नमः, महालक्ष्मी नमो नमः, विष्णुप्रियायै नमो नमः, धनप्रदायै नमो नमः। सबसे अंत में बोलना है ओम महालक्ष्मी आगच्छ दरिद्रा अलक्ष्मी, बोल, बोलिए आप, अलक्ष्मी अलक्ष्मी गक्ष।
महालक्ष्मी आगक्ष दरिद्र अलक्ष्मी अलक्ष्मी गक्ष
मेरे घर महालक्ष्मी आए और जो अलक्ष्मी है, लक्ष्मी है, दरिद्रा है, वो मेरे घर से जाए।
से जाए। ठीक है, बहुत महत्वपूर्ण बातें आपने शास्त्री जी यहाँ पर बताई हमारे दर्शकों को। बहुत बहुत शुक्रिया आपका, बहुत बहुत धन्यवाद। और हम यही चाहते हैं कि इस बार की दीपावली आपके लिए शुभ हो, मंगलमय हो और सबसे महत्वपूर्ण है कि आपके लिए ये स्वास्थ्य लाभ लेकर आए, क्योंकि अगर स्वास्थ्य है तो सब कुछ है, वरना धन भी आपका निरर्थक है। इसी कामना के साथ हमें दीजिए इजाजत। देश और दुनिया की तमाम खबरों के लिए आप देखते रहिए Aaj Tak.